हाई फ्रेंड्स चलिए एक नए वीडियो की शुरुआत करते हैं फ्रेंड्स करेंट अफेस के मोस्ट अपूर्ड टॉपिक आदित L1 मिशन की बात करेंगे इस से प्रतोगी परिच्छाओं में एक या दो प्रस्न जरूर देखने को मिलेंगे तो चलिए इस वीडियो की शु 2008 में इस मिशन की गोशना कीती है 2023 में इसको लॉंच किया जा रहा है अगला प्रस्न है आदित L1 मिशन को इस रूप कब लॉंच करेगा तो आदित L1 मिशन को 2 सितंबर 2023 को सुबह 11 बज के 50 मिनट पर सिरी हरी कोटा से लॉंच किया जाएगा इस मिशन को यूएस राव सेट सेंटर बेंगलूरू में असेंबल किया गया है अगला प्रस्न है आदित L1 मिशन को इस रूप कहां से लॉंच करेगा अंद्रप्रदेश के हरी कोटा इस्तित 37 दवन अंतरिच केंदर से इसे लॉंच किया जाएगा इस अंतरिच केंदर को इस पेस पोर्ट भी कहा जाता है तो 37 दवन अंतरिच केंदर से अगला प्रस्न है आदित L1 मिशन को किस प्रच्छे पन्यान से प्रच्छे पित किया जाएगा इस रूप से पीसल भी सी 57 रॉकेट के जरिये आदित L1 मिशन को लॉंच करके इसे प्रत्वी की निचली कच्छा में इस्तापित करेगा और वह अरे देश के रुमुक प्रच्छे पढ़ियान पहले शुरुआत में ऐस्ल भी था उसके बाद से भी एडवांस पीसल भी फिर जी एसल भी मार्क टू और जी एसल भी मार्क त्री तो इसको पीसल भी से बहजा जा रहा है आदित L1 मिशन को L1 बिंदु तक पहुचने में कि में लगेगा और यह है अगले पांच बरस तक सूर्य का अध्यन करता रहेगा तो यहां पर दिखाई दे रही है प्रत्वी तो प्रत्वी की सत्य से यानि की श्रीय कोटा से यह लूंच हो करके प्रत्वी की निचली कच्छा में इस्तापित कर देगा पी एसल भी यह प्रत्वी की कच्छा में चार चक्र लगाएगा और देरे देरे अपनी घती को बढ़ाता रहेगा और यह पर प्राप्त करते ही यह प्रत्वी की कच्छा को छोड़ देगा और सूर की कच्छा में चला जाएगा सूर की कच्छा में जाने के बाद ये L1 पॉइंट की कच्छा में एंटर करेगा और L1 पॉइंट पर इस्तापित होकर सूर का चक्कर लगाएगा और उसका अध्यन करेगा प्रत्वी से L1 पॉइंट की जो दूरी है वो 15,00,000,000 km है या 1.5,000,000 km है जब कि प्रत्वी से सूर की दूरी 1.500,000,000 km है आदित L1 केवल एक प्रतिस्त दूरी ही तै करेगा 1.5,000,000 की दूरी पर ये L1 विंदु पर स्थापित हो करके अपना अध्यान करेगा अगला प्रस्न है आदित L1 मिशन को कौन सी कच्छा में स्थापित किया जाएगा L1 कच्छा में स्थापित किया जाएगा ये L1 पॉइंट क्या होते हैं तो इनकी वी चर्चा करेंगे तो आदित L1 को प्रत्वी से लगवग 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर प्रत्वी और सूर के बीच L1 विंदु या लेंगरेज पॉइंट के आसपास एक प्रभामंडल कच्छा में स्थापित किया जाएगा तो ये है प्रत्वी और ये है सूर्य इसके बीच में ये है L1 कच्छा तो यहाँ पर हमारा आदित L1 मिशन इस्तापित होगा आगे है लेंगरेज पॉइंट क्या होता है को संतुलित करता है या बराबर होता है तो ऐसे बिंदू होती है लेंगरेज पॉइंट तो ऐसे टोटल पांच बिंदू है L1, L2, L3, L4 और L5 जिसमें हम L1 पर अपने आदित L1 मिशन को इस्तापित करेंगे यहां से आदित L1 मिशन सूर्य का सही से अध्यन कर पाएगा तो यहां पर एदन की नियुन्तम खपत होगी और निश्चत इस्तिती में रहने के लिए एक पार्किंग इस्तालका कारेगा आदित L1 मिशन के उद्देश क्या हैं तो आदित L1 मिशन के चार प्रमुख उद्देश से हैं पहला है सूर्य के बाईबंडल और कोरोना की संरचना और उसकी गशीलता का अध्यन करेगा दूसरा सूर्य फिलेयर्स कोरोनाल मास इंजेक्शन की उत्पत्ति और विकास को समझना और तीसरा है सूर्य गत्विदी और अंतरिच मौसम के भी संबंदों को समझना और चौता है सौर गत्विदी के प्रभावों से परत्वी के बातावरर और जलवाईव पर प्रभावों को समझना आदित एलवन मिशन में साथ पेलोड हैं पेलोड यानि की बेग्यानिक उपकरण जो विविन्न पोज या रिसर्च का कारे करेंगी तो यह पहला है विजिवल एमिशन लाइन कोरोना गिराफ दूसरा है एस यू आईटी यानि की सौर प्रावैगनी इमेजिंग टेलिस्कोप सौर अल्ट्रा वाइलेट इमेजिंग टेलिस्कोप तीसरा है Solex यानि की सौर लो एनरजी एकसरे स्पेक्ट्रो मीटर चोता है He L1-OS High Energy L1 Orbitng एकसरे स्पेक्ट्रो मीटर उच उर्जा L1 आरविटिंग एकसरे स्पेक्ट्रो मीटर पांचमा है ASPEX यानि आदित सोलर विंड पार्टिकल एक्सपेरिमेंट आदित सौर पवनकन प्रियोग और पांचमा है PAPA प्लाजमा एनलाइजर पैकेज पोर आदित के लिए प्लाजमा बिशलेशक पैकेज और सात्मा है MAGNETOMETER यानि यह सौर के चुमकी चित्र का मापेगा यहां पर यह आपको दिखाई दे रहा होगा यह है MAGNETOMETER जो चुमकी चित्र का मापेगा यह है PAPA और यह है VELC और यह SUIT और यह है HEL1OS और यह है ASPEX इसके दो पार्ट हैं दोनों SWIS और स्टेप्स बन SOLEX जब इसको गुमा देंगे तो ये उसके बैक साइड में दिखाई दे रहा है अब हम इसरो के बारे में कुछ important facts जान लेते हैं Indian Space Research Organization इसकी full form है 15 अगस तुनी सो नत्त को इसकी स्टापना हुई बैंगलोर में इसका मुख्याले है बर्तमान अध्यच एस सोमनाद जी है इसरो से पहले जो अंतरिच की संस्ताती वो थी भारती राष्ट्री अंतरिच अनसंदान समिती इसकी स्टापना डाक्टर बिक्रम ए साराभाई की नेतुरत में 1962 में भारत सरकार द्वारा की गई बारती अंतरिच कारिक्रम का जनक भी डाक्टर बिक्रम साराभाई को माना जाता है और भारत की मिसाइल में डाक्टर एपीजे अब्दिल कलाम को कहा जाता है ये है इश्रो का लोगो अब आपके लिए एक अब्यास प्रसन है सुर का प्रकास प्रत्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है ये चार बिकल्पे हैं आपको जो भी उत्तर है उसे कमेंट बॉक्स में लिखिए फिलाल इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं